एक आठ वर्ष के मासूम बच्चे को उल्टा करके पहले टांग दिया गया और फिर उसे मारा गया। और आठ वर्ष के मासूम बच्चे की गलती सिर्फ इतनी थी कि उसके ऊपर पांच रुपए की बिस्कुट के चोरी का शक था। आठ साल के किसी बच्चे पर पांच रुपए के बिस्कुट चुराने का शक होता है और फिर उसे ऐसी सजा दी जाती है कि उसे देखकर कोई भी कांप जाए। आप तस्वीर में देख सकते हैं कि किस प्रकार से एक छोटे से बच्चे को रस्सी से बांधकर उल्टा लटका दिया गया है, क्योंकि वहां आसपास मौजूद लोगों को इस बात का शक है कि उसने पांच रुपया वाला बिस्कुट चुरा लिया है। बच्चे की मां अपने बेटे को छुड़ाने के लिए उस व्यक्ति से गुहार करती है, लेकिन वह कहता है कि अगर बच्चा चाहिए तो चालीस हजार रुपया दे दो। इसके बाद जिस व्यक्ति ने बच्चे को बेरहमी से मारा है उसने यह भी कहा कि अगर पुलिस के पास यह सब जानकारी गई तो हम पुलिस से यह कह देंगे कि बच्चा चोर है और उसने हमारा सामान चुराया है और सामान चोरी के आरोप में हम इस बच्चे को जेल भी भिजवा देंगे। वीडियो जब सामने आया तो यह मामला काफी तेजी से फैला और फिर पुलिस भी सक्रिय हुई। और जब पुलिस सक्रिय हुई तो वह आरोपी जो इस वीडियो में बच्चे को पीटते हुए दिख रहा है, जिसकी हम तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, वह अपने परिवार समेत फरार हो गया है। नवादा से जो वीडियो सामने आई है उसे देखकर हर कोई तालिबानी क्रूरता का उदाहरण दे रहा है और वीडियो सोशल मीडिया पर खूब तेजी से वायरल हो रहा है। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। बिहार के नवादा जिले से एक वीडियो वायरल हुई जिसने हर किसी को यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि आखिरकार कोई भी व्यक्ति किसी भी छोटे से बच्चे के साथ इतनी क्रूरता कैसे कर सकता है। आप अपनी स्क्रीन पर अभी एक तस्वीर को देख रहे हैं और उसमें आपको दिख रहा होगा कि एक बच्चा अपने पैर के सहारे रस्सी से बांधा गया है और उसे उल्टा लटका दिया गया है और एक सज्जन व्यक्ति उसे मार रहे हैं। आपको वहां आसपास भीड़ भी दिख रही होगी जो चुपचाप खड़ी होकर यह सब तमाशा देख रही है। सबसे पहले इस वीडियो के बारे में जानिए कि यह वीडियो चांदीपुर सौर गांव का है और यह गांव वारिसलीगंज थाना क्षेत्र के अंतर्गत आता है। पूरी कहानी यह बताई जा रही है कि एक छोटा सा बच्चा सोमवार को विपिन सिंह नामक एक व्यक्ति के दुकान से पांच रुपया वाला बिस्किट चोरी कर लेता है। उस बच्चे की उम्र मात्र आठ वर्ष की है। जब दुकान के मालिक विपिन सिंह को उस बच्चे पर शक हो जाता है तब वह शक के आधार पर उसे पकड़कर पीटता है और फिर उसे उठाकर अपने घर ले जाता है और अपने घर में ले जाकर उसे रस्सी के सहारे लटका देता है उल्टा, और फिर उल्टा लटकाने के बाद उसे पीटता है। वहां आसपास अच्छी खासी भीड़ भी जमा हो जाती है और उसी भीड़ में से किसी एक व्यक्ति ने इस पूरे घटनाक्रम का वीडियो बना लिया।
जो है बता, कई लोग वहां जो मौजूद थे वह बताते हैं कि कई बार कहने के बावजूद भी वह व्यक्ति बच्चे को छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता है और जब छोड़ने के लिए तैयार होता है तब वह कहता है कि बच्चे के बदले चालीस हजार रुपया उसे दिया जाए। लाख कहने के बावजूद भी वह नहीं मानता है और वह बार बार इसी बात को दोहराता है कि जब तक तुम पैसे नहीं दोगे तब तक हम तुम्हारे बेटे को नहीं छोड़ेंगे। बच्चे की मां भी अपने बेटे के लिए गुहार लगाती है, लेकिन उस व्यक्ति ने किसी की भी नहीं सुनी। बच्चे को पीटते समय वह व्यक्ति यह धमकी भी देता है कि अगर किसी ने भी पुलिस को इस बारे में सूचना दी या फिर किसी ने पुलिस में जाकर शिकायत दर्ज कराई तो वह इस बच्चे पर चोरी का आरोप लगा देगा और चोरी के आरोप में जेल भिजवा देगा। बताया जा रहा है कि जब बिपिन सिंह बच्चे को पीट रहा था तब वहां बच्चे के परिजन उससे माफी भी मांग रहे थे, लेकिन वह सुनने के लिए तैयार नहीं था। जब Nawada जिले का यह वीडियो सोशल मीडिया के जरिए पुलिस के पास पहुंचा तब वहां की पुलिस सक्रिय हुई और बच्चों के परिजनों के मुताबिक पुलिस ने ही आकर उस बच्चे को वहां से छुड़ाया और पुलिस के आने की खबर लगते ही बिपिन सिंह अपना परिवार छोड़कर फरार हो गया है। बिपिन सिंह फिलहाल अपने पूरे परिवार समेत फरार है, लेकिन पुलिस का कहना है कि जो भी दोषी है उसे जल्द से जल्द पकड़ा जाएगा और एक मासूम बच्चे को बेरहमी से मारने का आरोप आरोप में उसे सजा भी मिलेगी। आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि वहां आसपास और भी लोग मौजूद थे, लेकिन बीपी सिंह के डर से कोई भी व्यक्ति उस बच्चे को छुड़ाने के लिए आगे नहीं आता और बच्चे के परिजनों के कहने पर वह चालीस हजार रुपयों की मांग करता है। फिलहाल ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और लोग अपने अपने तरीके से इस पर टिप्पणी भी कर रहे हैं और पुलिस अपना काम कर रही है। बच्चों के बच्चे के परिजनों का कहना है कि जल्द से जल्द दोषी को गिरफ्तार कर पुलिस सजा दिलाए जिससे कि बच्चे को इंसाफ मिले। बाकी किसी आठ वर्ष के मासूम से बच्चे को पांच रुपए की बिस्कुट चोरी करने के लिए रस्सी से बांधकर उल्टा लटकाकर मारने का यह कृत्य बेहद घिनौना है और पुलिस को इस पर सख्त से सख्त कार्रवाई करनी भी चाहिए। अगर इस घटना से जुड़ी इस घटना में कुछ नई अपडेट आती है, कुछ नई जानकारी आती है तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। इस वीडियो को ही समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा, अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए और Youtube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हो प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।